Fixation form में मेरिट क्रमांक को लेकर और स्कूल का विवरण और चयन वर्ग को लेकर सभी कार्मिकों के कन्फ्यूजन चल रहा है। तो फॉर्म टेन में हमें इस प्रकार सेवाएं अपनी अपडेट करनी है। पहला जो स्कूल है उसमें पद स्थापन का प्रकार जो है नॉन आर पी सी करना है और जो आर पी सी सिलेक्टेड है वो तो आर पी सी करेंगे ही करेंगे। और इसके अलावा पहले स्कूल में आप पुराने ऑर्डर लगाएंगे, पुराने मेरिट क्रमांक लगाएंगे और डेट भी आ जाएगी, डेट ऑफ ज्वाइनिंग भी आ जाएगी और चयन वर्ग भी आ जाएगा फॉर्म टेन में। ये तो थी पहले स्कूल की डिटेल। अब दो नंबर पे जिन कार्मिकों ने डी ऑफिस या सी बी ऑफिस में सेवाएं दी हैं तो वहाँ क्रमांक और ऑर्डर नंबर आपके पास है, उनके डेट डाल दीजिएगा। और पदस्थापन के प्रकार में समायोजन भरना है, उसमें कॉलम आता है पदस्थापन के प्रकार में समायोजन जहाँ लिखा है एडजस्टमेंट, उसको क्लिक कीजिएगा। अब तीसरे नंबर में वर्तमान में जहाँ आप सेवाएं दे रहे हैं वहाँ आपको पदस्थापन के प्रकार में रिव्यू रिवीजन लिखना है, वर्तमान के नए ऑर्डर, नए क्रमांक, नई मेरिट और चयन वर्ग लिखना है। अब देखिए ये तो था आपका फॉर्म टेन का काम। अब बात करते हैं जो मेन कन्फ्यूजन आपके फॉर्म टेन में आप सही सेवाएं अपडेट करते हैं तो आपके जो fixation form है उसमें कहाँ क्या शो होगा वो बताता हूँ। इसमें देखिए स्कूल का विवरण आपने जैसे बताया था वैसे भर दिया है फॉर्म टेन में। तो मेरिट क्रमांक आपको जो fixation form है उसमें पॉइंट पाँच में पुरानी मेरिट है वो अपने आप आ जाएगी। अब पाँच पॉइंट एक में हम यस करेंगे और पाँच पॉइंट दो में नई मेरिट लिखेंगे तो बिंदु पाँच जो है वहाँ ऑटोमेटिक लास्ट वाली नई मेरिट शो होने लगेगी। ये आपका रिजल्ट है। और मेरिट क्रमांक है जो पुराने शो होंगे fixation form में एंड परिणाम स्वरूप जो है मेरिट क्रमांक, जिस प्रकार आपको बताया फॉर्म टेन में कैसे भरना है, अगर भरेंगे तो यहाँ fixation form में मेरिट क्रमांक पुराने शो होंगे और पॉइंट पाँच है वहाँ पे पुरानी मेरिट आती है। लेकिन जब हम पाँच पॉइंट एक और पाँच पॉइंट दो यस करके नई मेरिट लिखते हैं तो वहाँ पर पाँच पॉइंट दो वाली मेरिट है बिंदु पाँच में आ जाती है। इस प्रकार आपको ये शो करना है और इसी प्रकार ऑटोमेटिक ये शो होगा। उम्मीद है कि आपकी कन्फ्यूजन दूर हो गई है। हर वीडियो में आपके समाधान हो सके ऐसा प्रयास किया जाता है, फिर भी कोई त्रुटि रह जाती है तो वो नेक्स्ट वीडियो में आपको समाधान स्वरूप बता दी जाती है। जो चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, नोटिफिकेशन आ रहा है, उनको कोई भी दिक्कत मेरे हिसाब से नहीं आ रही होगी। हमारी पूरी कोशिश रहती है कि आपका समाधान हो। अब कन्फ्यूज़न क्लियर हो गया होगा तो उसको आप सभी ग्रुप्स में और साथी शिक्षक हैं उन तक शेयर कर दीजिए ताकि उनकी भी कन्फ्यूज़न दूर हो जाए, उनका भी समाधान हो। जो हमारे चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करें और जहां बेल आइकन शो हो रही है उसको क्लिक करें और ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको भेजे जा सकें। उसके बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करें और शिक्षा विभाग से संबंधित हमारे ग्रुप्स बनाए हुए हैं जिन्हें आप ज्वाइन कर सकते हैं ताकि रोज़ाना नई अपडेट मिल सके।